अगर आपको पता चले कि आप
कासे बताऊं दिल की बतियां, ये वो बंदिश थी जो एक नौजवान लड़के ने गाई और youth फेस्टिवल में झंडे गाड़ दिए। इस नौजवान का नाम था जगजीत सिंह। जगजीत सिंह का जिक्र क्यों? क्योंकि फुर्सत की सलाह में आज पहली किताब जिसको मैं रेकमेंड करने जा रहा हूं वो उन्हीं से जुड़ी हुई है। कहां तुम चले गए दास्तान जगजीत, मंजुल प्रकाशन से इस किताब को प्रकाशित किया गया है। प्रख्यात टीवी पत्रकार Rajesh Badal ने इसको लिखा है। इससे पहले मैंने सत्य सरन के द्वारा अनफॉरगेटेबल्स के नाम से जो जगजीत सिंह पर अंग्रेजी में, और अगर मेरी याददाश्त ठीक गवाही दे रही है तो शायद हार्पर से वो किताब छपी थी, लिखी थी, बहुत कमाल की थी। इसमें Rajesh Badal ने जगजीत सिंह के परिवार के लोगों से, पत्नी से, उनके इष्ट मित्रों से और जो पुराना उन पर काम हुआ है, खुद उन्होंने राज्यसभा टीवी के लिए चार या पांच एपिसोड की एक सीरीज़ बनाई थी, उन सब के हवाले से ये किताब लिखी है। आत्मीयता से भरपूर प्रसंग हैं, उनकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव हैं। वो सब लोग जिनको जगजीत सिंह की खिलंदड़ी में, उनकी गज़ल गायकी में, उनके भजनों में दिलचस्पी है, ये किताब गुड रीड लगेगी। अपन भी बीच बीच में अंग्रेजी बोलते हैं। दूसरी किताब जो है वो है India Today sahitya varshiki. ये साहित्य वार्षिकी जो है ये आपके इर्द गिर्द स्टैंड पर उपलब्ध है। अगर ना मिले तो आप अमेज़ॉन सरीखी ई कॉमर्स साइट पर भी ऑर्डर कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आज मैं इसके दो प्रसंगों का आपसे जिक्र करना चाहता हूँ। Why should you buy this literary journal? इसमें Kamla Bhasin के बारे में प्रख्यात नेता और actress Bina Kak, इनको आपने कई फिल्मों में सलमान खान की मदर के रोल में देखा होगा, उनका बहुत आत्मीय संस्मरण है। कम्मो देवी, कम्मो दीदी के बारे में संस्मरण, किस तरह के संघर्षों से जूझी, किस तरह से उन्होंने सेवा मंदिर और तमाम प्रकल्प तैयार किए। वो भरी महफिलों में सीटी बजा दिया करती थी तो जो अभिजात्यपन था बीना और बाकी सबका, वो कैसे ध्वस्त होता था, तो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। दूसरा एक लंबी बातचीत है पंडित जी से। पंडित जी किसको कहा जाता है? NK Sharma को, जो अपने आप में थिएटर की बहुत बड़ी पाठशाला है। ये जो आज के ज़माने में आप कई नामचीन एक्टर्स को देखते हैं, मसलन Manoj Bajpai, मसलन गजराज राव, मसलन आशीष विद्यार्थी, मसलन स्वानंद किरकिरे, मसलन Sujit Sarkar, नामी डायरेक्टर जिन्होंने पीकू जैसी कमाल की फिल्में बनाई, मद्रास कैफे और ऐसी कई फिल्में बनाई, ये सब NK Sharma के शागिर्द हैं या सहयोगी हैं। और पीयूष मिश्रा भी, जिनके साथ इन लोगों ने एक्ट वन किया और एक ज़ोरदार कामयाबी हासिल की। तो NK Sharma ने बहुत खुल के अपने थिएटर के बारे में बात की है और कई नायाब किस्से सुनाए हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आपको पढ़नी होगी इंडिया टुडे की साहित्य वार्षिकी।
अब जहाँ तक देखने की बात है, ये तो पढ़ने की हो गई, तो अपने राम रह गए ढोर, कुछ नहीं हुआ, कुछ देख ही पढ़ नहीं पा रहे हैं। यात्राओं का इतना दौर है कि लोगों को पढ़ने में मशगूल रहते हैं। पर हमारी सहयोगी हैं जीशा जी, उन्होंने कहा कि आप एक सीरीज़ रिकमेंड कर सकते हैं, क्या नाम है?
Only Murderers in the Building.
Only murderers in the building. ये कातिल वातिल की ये लोग बातें कर रहे हैं, हमको वैसे ही इतना डर लगता है, हम बत्ती जला के सोते हैं। आज हम अपनी एक दोस्त से बात कर रहे थे, उसको हमने, हमारे दोस्त ने सत्यव्यास, उनका कमाल का उपन्यास है वो कोलकाता, वो पढ़ने के लिए उधार दिया था, तो आज किताब लौटा रही थी और कुछ भले लोग हैं जो किताब पढ़ के लौटाते हैं। आप में से कई लोग एकदम लवर लवर करते हैं, हमको दे दीजिए किताब भैया, मेहनत से खरीदो और पढ़ाई करो। और आप में से कई लोग ये भी कहते हैं कि आप बहुत महंगी किताबें बताते हैं, हम कैसे खरीदें, हम स्टूडेंट हैं। हर शहर में आसपास लाइब्रेरी है, तो ये मैं इस तर्क से सहमत नहीं हूँ कि आपको हमेशा पैसे खरीद कर, पैसे खर्च कर ही पढ़ाई करनी है। अगर आपके अंदर पढ़ने की अभिलाषा है तो आप लाइब्रेरी खोज लेंगे या ऐसे लोगों को खोज लेंगे जिनसे आप किताबें ले सकें और पढ़ के लौटा सकें। तो ये इस हफ्ते की रिकमेंडेशंस हैं। एक बुचर ऑफ दिल्ली भी आई है, Ayesha Sood की सीरीज़, बहुत तारीफ़ सुन रहे हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि अब जब मैं यात्रा कर रहा हूँ तो उसको भी देखूँ।